आइए दोस्तों हम पढ़ते हैं सेकंड पार्ट लर्निंग का। अधिगम जो है हमारा जो चैप्टर है एजुकेशन साइकोलॉजी, रेट और दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपके काफ़ी काम आएगा। उसका सेकंड पार्ट हम पढ़ते हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने प्राचीन अनुबंधन क्लासिकल कंडीशनिंग देखी थी। सेकंड पार्ट में हम इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग और उसका आगे का भाग देखेंगे जो हमारे लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। वही शुरू करते हैं। तो इसमें हम पढ़ रहे हैं ऑपरेंट और इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग, जिसको हिंदी में क्रिया प्रसूत और नैमित्तिक अनुबंधन भी कहा जाता है। चूँकि मैं एक्सप्लेन थोड़ा हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में करूँगा, इसलिए आप इसको समझ सकते हैं और आपको कुछ जो ना समझ में आए वो आप पूछ सकते हैं, ना। जो इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग थी या ऑपरेंट कंडीशनिंग थी वो सबसे पहले बी एफ स्किनर थे, साइकोलॉजिस्ट थे, इन्होंने करी थी सबसे पहले। और मैंने जैसे आपको पिछले चैप्टर में बताया था कि जो लर्निंग है वो बिहेवियरिज्म का हिस्सा है। इसमें ही एक्चुअली जो बिहेवियरिज्म है, व्यवहारवाद जिसको हिंदी में बोला जाता है, उसका ही हिस्सा माना जाता है। तो उसकी एक्चुअली व्यवहारवाद की शुरुआत किसने करी थी आप वो मुझे बताइएगा, साइकोलॉजिस्ट का, जो मैं आपको पहले भी एक चैप्टर में बता चुका हूँ। स्किनर ने क्या किया था कि जो उस वॉलंटियर रिस्पॉन्सेज की स्टडी करी गई थी। वॉलंटियर रिस्पॉन्सेज वो होते हैं जो ऐच्छिक हमारे क्रिया होती है, जो हम अपने मर्जी से जितने भी एक्टिविटीज़ करते हैं वो वॉलंटियर रिस्पॉन्सेज आते हैं। जब वो पर्पसफुल होती है तो वो इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग, इंस्ट्रूमेंटल रिस्पॉन्सेज कहे जाते हैं। इसको आप ऐसे समझिए कि मान लीजिए आप एक घर में रहते हैं, तो आपका कोई जनरली क्या हम कोई भी काम करते हैं तो अपनी इच्छा से करते हैं, लेकिन मान लीजिए आप डांस ही कर रहे हैं, ये भी एक वॉलंटरी रिस्पॉन्स है जो आप अपनी इच्छा से कर रहे हैं, लेकिन क्या इसको इंस्ट्रूमेंटल माना जा सकता है? इसको इस सिचुएशन में हम इंस्ट्रूमेंटल नहीं मानेंगे, वो डांस आप कर रहे हैं अपने एंजॉयमेंट के लिए कर रहे हैं और आप अच्छा लग रहा है, तो इसको बोलते हैं ऑपरेंट कंडीशनिंग। लेकिन मान लीजिए आप कोई व्यवहार करते हैं कि आपको कुछ चीज़ चाहिए इसके लिए, जैसे आप मान लीजिए शेल्फ से बुक उतार रहे हैं, है ना, बुक पढ़ने के लिए ले रहे हैं और शेल्फ से उतार रहे हैं, तो उसके लिए आप स्टूल लाएंगे या फिर वैसे ही आप चढ़ेंगे और आप देखेंगे कहाँ किताबें ढूंढेंगे, उनके बीच में से वो किताब कोशिश करेंगे कि हाँ यहाँ वो किताब रखी हुई थी, उसको लेंगे। या मान लीजिए आप किचन में कुछ खाना बना रहे हैं, है ना, या कुछ खाने की चीज़ देख रहे हैं, तो वो उस डब्बे को ढूंढना शुरू करेंगे कि डब्बा यहाँ रखा है, तो वो क्या है कि आपका जो बिहेवियर है किसी पर्पज़ के लिए हो रहा है, कुछ उद्देश्य है उसमें, तो वो इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग रहेगी, क्योंकि आपको वो बिहेवियर वैसे ही रुक जाएगा या कुछ समय के लिए रुक जाएगा जैसे ही आपका वो पर्पस सॉल्व हो जाएगा, है ना, तो वहाँ पर वो इंस्ट्रूमेंटल हो जाता है, नैमित्तिक हो जाता है। तो ये बेसिक डिफरेंस है ऑपरेंट और इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग। ये पूछा जाता है बड़ी बड़ी क्लासेस में, मतलब कोई बड़े एग्जाम्स में भी पूछा जा सकता है, जैसे कि नेट सेट का जो पेपर होता है उसके अंदर ये डिफरेंस आता है। रीट में मुझे नहीं लगता कि ये पूछेंगे, लेकिन फिर भी हम इसको इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि मान लीजिए कल को अगर डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ाए तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है और ये बहुत ही कंफ्यूजिंग भी है।
ऑपरेंट्स वो सभी बिहेवियर होते हैं और रिस्पॉन्सेज हैं which are emitted by animal and human behaviour voluntary and are under their control. कोई भी बिहेवियर जो आप अपनी मर्जी से करते हैं वो सारे ऑपरेंट्स कहलाते हैं। और जब वो बिहेवियर किसी पर्पज़ को आ, मतलब कोई चीज़ लेने के लिए, करने के लिए, खाने के लिए करते हैं तो फिर वो इंस्ट्रूमेंटल बिहेवियर मान जाता है। और कंडीशनिंग, इसके अनुबंधन को ऑपरेंट बिहेवियर के कंडीशनिंग या अनुबंधन को ही ऑपरेंट कंडीशनिंग या इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग कहा जाता है। ये स्किनर बॉक्स है। स्किनर बॉक्स में क्या होता है, ये बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट है जिसमें आ, आ, कई एक्सपेरिमेंट्स में क्या आ, जो पिजन्स हैं, कबूतर हैं, उनका भी इस्तेमाल हुआ है। आ, लेकिन जो सबसे अच्छा एक्सपेरिमेंट है वो चूहे पे माना जाता है, तो चूहे पे किया गया। चूहे में इसमें क्या करते हैं कि एक जैसा बॉक्स होता है उसमें चूहा रखा जाता है और पहले उसको क्या थोड़ी आदत डाली जाती है। एक्चुअली चूहे को ये पता होना चाहिए कि बॉक्स में होना करना क्या। तो जैसे चूहे को उसमें डाला तो दो चार दिन तक उसको खाने के पैकेट पीसेस वगैरह डालते रहेंगे ताकि चूहे को आदत रहे कि खाना किस तरफ से आएगा, कैसे आएगा। हुँ? उसी बॉक्स में एक तरफ लीवर रहता है, जब वो उस लीवर को प्रेस कर देगा तब उसको खाना मिलेगा। तो क्या करेंगे, दो चार दिन तक उसको आदत डालेंगे खाने की और फिर खाना बंद कर देंगे। अब क्या होगा, चूहा इधर उधर झपट्टा मारेगा, कभी इधर कुछ करेगा, कभी उधर घूमेगा, कभी इधर जाएगा, कभी उधर जाएगा। इस बीच उससे लीवर दब जाएगा और लीवर जैसे ही दबेगा खाना आ जाएगा, तो चूहे को खाना मिल जाएगा। लेकिन जैसे एक पहली बार में किसी को भी याद नहीं रहता, वो चूहे को भी याद नहीं रहेगा, फिर दो फिर वापस से जैसे उसने रैंडम एक्टिविटी जो कर रहा था पहले वैसे ही करेगा, कभी इधर कभी उधर, फिर अचानक से वापस लीवर दबेगा, फिर खाना मिल जाएगा। अब कुछ तीन चार बार पाँच बार के बाद उसको वो लीवर आदत पड़ जाएगी जहाँ वो लीवर दबाएगा और खाना मिल जाएगा, क्योंकि उसको पता है कि उस एरिया में लीवर है और यहाँ पर जब इसको दबाता है तो खाना मिल जाता है। इस तरीके से जो आ, उसका वॉलंटरी रिस्पॉन्स था चूहे का इधर उधर खाने के खोजना, वो एक इंस्ट्रूमेंटल रिस्पॉन्स में बदल जाता है जहाँ वो सिर्फ लीवर दबाता है और उसको खाना मिल जाता है। तो ये बेसिकली इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग का पूरा एक्सपेरिमेंट है। In the above situation, the response is instrumental in getting the food. That is why this type of learning is called instrumental conditioning. आप इसको लिख भी सकते हैं, जैसे हिंदी में मैंने बताया, इस प्रयोग में हम देखते हैं कि लीवर दबाने की अनुक्रिया भोजन प्राप्त करने का निमित्त है, इसलिए इस प्रकार के अधिगम को नैमित्तिक अनुबंधन भी कहा जाता है। डिटर्मिनेंट्स देख लेते हैं। ये एक्चुअली क्या है कि जो इसकी पीपीटी है, ये इसका फॉर्मेट थोड़ा चेंज हुआ है, इसलिए इस तरीके से हिंदी में इस तरीके से लिखा रहा है, बाकी इंग्लिश में कोई इशू नहीं है। Operant instrumental conditioning is form of learning in which behaviour is learn, maintain और change through its consequence. Such consequence are called reinforcers. Reinforcers का क्या मतलब होता है? प्रबलक। हिंदी में क्या बोलते हैं? प्रबलक। असल में क्या होता है कि रीइंफोर्सर जो भी हमारा इंस्ट्रूमेंटल बिहेवियर होता है, ऑपरेंट बिहेवियर है, वो क्या है कि जैसे मान लीजिए आप किचन में गए और एक पर्टिकुलर डिब्बे में आपने आ, कुछ भी मीठा स्वीट्स देखी या फ्रिज के अंदर स्वीट्स देखी या किसी पर्टिकुलर डिब्बे में आपने लड्डू देखे, जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल वो लड्डू का है, तो आप लड्डू लेने लगे, आपको मिला और खा लिया, है ना। अब जो लड्डू आपने खाया वो क्या है, रीइंफोर्सर है, क्योंकि जिसके लिए आप वो सारी एक्टिविटी कर रहे थे, किचन में जाना, डब्बे को ढूंढना, ये करा, इसको बोलते हैं रीइंफोर्सर या प्रबलक।
क्रिया प्रसूत नैमित्तिक अनुबंधन अधिगम का एक प्रकार है जिसमें इसके परिणाम से व्यवहार को सीखा जाता है, बनाए रखा जाता है अथवा उसमें परिवर्तन किया जाता है। ऐसे परिणाम को प्रबलक कहा जाता है। ये डेफिनेशन है रीइंफोर्सर की। Reinforcer is defined as any stimulus event which increase the probability और the occurrence of a desired response. प्रबल ऐसी कोई भी उद्दीपक या घटना जो किसी वांछित अनुक्रिया के घटित होने की संभावना को बढ़ाता है, है ना। और जो प्रबलक होते हैं या रीइंफोर्सर होते हैं, इनके एक्चुअली जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ऐसे पॉजिटिव और नेगेटिव रीइंफोर्सर क्या चीज़ होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बता दूँ, पॉजिटिव और नेगेटिव रीइंफोर्सर और रीइंफोर्समेंट। तो जो प्रबलक होते हैं उसके प्रकार कौन कौन से होते हैं? पॉजिटिव नेगेटिव यानी धनात्मक ऋणात्मक, नंबर ऑफ और फ्रिक्वेंसी संख्या या आवृत्ति जिसको बोलते हैं, क्वालिटी सुपीरियर और इंफीरियर, गुणवत्ता, उच्च अथवा निम्न, है ना, एंड शेड्यूल और कंटिन्यूस इंटरमिटेंट यानी अनुसूची, यानी मतलब जो रीइंफोर्समेंट या प्रबलक है, कोई भी काम करने पे आपको जो भी रीइंफोर्समेंट मिल रहा है, मतलब खाने के लिए जो भी मिल रहा है, जैसे चूहे को खाने के लिए जो भी मिल रहा है वो लगातार मिलता है या दो चार बार लीवर दबाता है फिर उसके बाद मिलता है, तो उसको इंटरमिटेंट बोलते हैं। हम्म, बीच बीच में रुक रुक के, जैसे एक बार लीवर दबा दिया उसको खाना मिल गया, फिर दो बार जब तक आ, दो या तीन बार नहीं दबा देगा उसको खाना नहीं मिलेगा, तो जैसे अगली बार लीवर दबाएगा तो उसको खाना नहीं मिलेगा, फिर दूसरी बार जैसे दबाएगा तो उसको खाना मिल जाएगा। तो इस तरीके से ये इंटरमिटेंट रीइंफोर्समेंट होता है, क्योंकि आपको कुछ एक्टिविटीज़ में नहीं मिलता। अब इसमें भी एक तरह का प्रकार होता है, उसको हम आगे पढ़ेंगे। Types of reinforcement, reinforcement में भी पॉजिटिव और नेगेटिव, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। क्वेश्चन है ना, इस, इस जो सेक्शन है इसमें बहुत ज़्यादा बनते हैं, बहुत ज़्यादा। जो रीइंफोर्समेंट होता है वो एक्चुअली पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों होते हैं। पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट और नेगेटिव रीइंफोर्समेंट में क्या डिफरेंस होता है, ये बहुत ही जानने वाला एक्चुअली अब बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग सबसे रहा है साइकोलॉजी में, वो यही रहता है कि पॉजिटिव और नेगेटिव रीइंफोर्समेंट में क्या होता है। असल में क्या होता है कि जो स्टूडेंट्स होते हैं वो नेगेटिव रीइंफोर्समेंट को पनिशमेंट के तौर पर ले लेते हैं। क्या आप सोचते हैं कि पनिशमेंट जो है वो नेगेटिव रीइंफोर्समेंट, ऐसा नहीं है। पनिशमेंट और नेगेटिव में डिफरेंस होता है, वो भी हम आगे अभी देखेंगे। सबसे पहले आप समझ लीजिए नेगेटिव रीइंफोर्समेंट और पनिशमेंट एक ही चीज़ नहीं होती, इसको हमेशा ध्यान रखिए। अब हम देखते हैं पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट क्या होता है। देखिए पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट ऐसी कोई भी चीज़ होती है जो हमारा जो भी बिहेवियर होता है उसको स्ट्रेंथन करता है, लेकिन उस बिहेवियर को करने से क्या होता है कि हमें कुछ अच्छा जो हम चाहते हैं वो चीज़ हमें मिलती है, या थोड़ी मतलब जो सुखदाई चीज़ होती है एक तरीके से, जो एपेटाइटिव जो बोलते हैं, जिससे हमें अच्छा लगे, ऐसी कोई चीज़ मिलती है तो उसको बोलते हैं पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट, है ना। नेगेटिव रीइंफोर्समेंट में क्या होता है, हम कोई भी एक्टिविटी करते हैं, उससे क्या होता है, जो भी हमें आ, कोई भी ख़राब चीज़ जो हम नहीं चाहते वो हमें नहीं मिलती। अगर हम नेगेटिव इसको बोलते हैं नेगेटिव रीइंफोर्समेंट। याद रखिएगा पॉजिटिव और नेगेटिव का डिफरेंस। पॉजिटिव में हम कोई अच्छी चीज़ है उसको पाना चाहते हैं और जब हम वो एक्टिविटी करते हैं तो वो हमें मिलता है। नेगेटिव रीइंफोर्समेंट कोई ऐसी ख़राब चीज़ जिसको हम नहीं पाना चाहते या हम नहीं चाहते, हम जब वो एक्टिविटी करते तो वो हमें नहीं मिलती वो चीज़, तब वो नेगेटिव रीइंफोर्समेंट कहलाती है। तो positive reinforcement involve stimuli that have pleasant consequences, यानी ऐसे उद्दीपक शामिल है जिनका परिणाम सुखद होता है, है ना। धनात्मक प्रबलन या दे जो पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट में से जो है वो हमारे बिहेवियर को स्ट्रेंथन करते हैं, यानी मजबूत करते हैं, दृढ़ करते हैं। जो नेगेटिव रीइंफोर्स होता है वो एक्चुअली ऐसे कोई भी उद्दीपक या स्टिमुलाई उसमें इन्वॉल्व होता है जो हमें पीड़ादायक होते हैं या हमें अप्रिय होते हैं। तो लोग जानवर, इंसान की ऐसी कोई भी क्रिया अनुक्रिया जो उन्हें पीड़ादायक उद्दीपकों से छुटकारा दिलाती है या उनसे दूर रहने, बच निकलने के लिए पथ प्रदर्शन करती है, उसको ऋणात्मक प्रबलन प्रदान करती है। यानी कोई भी चीज़, thus negative reinforcement leads to learning of avoidance and escape responses. इसको ज़रूर तौर पे याद कीजिएगा कि जो नेगेटिव हम जो अवॉइडेंस है, है ना, और ये एस्केप रिस्पॉन्सेज हैं, इसको हम किसमें सीखते हैं? नेगेटिव रीइंफोर्समेंट में। दूर रहना या बच निकलना, ये क्या है? नेगेटिव रीइंफोर्समेंट से सीखते हैं। इसको बहुत आप दिमाग में डाल लीजिएगा, सबसे अच्छा क्वेश्चन बन सकता है इस पर कि हम पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट से क्या सीखते हैं, क्या हम अवॉइडेंस या एस्केप रिस्पॉन्स पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट से सीखते हैं या नेगेटिव रीइंफोर्समेंट में। हम हमेशा याद रखिएगा कि जो अवॉइडेंस या एस्केप रिस्पॉन्स या दूर रहना या बच निकलने का जो हमारा व्यवहार है वो हम हमेशा नेगेटिव रीइंफोर्समेंट से सीखते हैं। जैसा मैंने आपको पहले बताया कि नेगेटिव हमेशा ये याद रखिएगा, negative reinforcement is not punishment, यानी जो ऋणात्मक प्रबलन है वो दंड नहीं है। पनिशमेंट और नेगेटिव रीइंफोर्समेंट हमेशा डिफरेंस होता है, क्योंकि पनिशमेंट में क्या होता है, जब आपकी पिटाई हो जाती है तो आपको कहा जाता है कि ये व्यवहार नहीं करना। हम्म? जैसे स्कूल में कोई शैतानी करेगा थप्पड़ पड़ता है जब टीचर का, तो वो ये कहता है कि भाई ये व्यवहार नहीं करना, या पेरेंट्स आपको धर देते हैं किसी दिन, उसको बोलते हैं पनिशमेंट। लेकिन नेगेटिव रीइंफोर्समेंट में हमेशा याद रखिए आपको व्यवहार सिखाया जाता है कि अगर आप ये व्यवहार करेंगे तो आपको डांट नहीं पड़ेगी। यानी आप मान लीजिए, हम्म, जैसे कि स्कूल टाइम में आपने देखा होगा आपको होमवर्क के लिए डायरी मिलती थी, उसमें लिखा होता था होमवर्क। अगर आप उस डायरी में वो होमवर्क आप हमेशा लिखते रहेंगे कि आपको क्या क्या मिला है, तो आप क्या होगा, आप स्कूल से आएंगे, उस डायरी को निकालेंगे, आपको पता है क्या क्या होमवर्क मिला, आप वो सारा वो काम करेंगे और दूसरे दिन टीचर के सामने वो आ, पेश हो जाएगा, है ना। तो उससे क्या होगा, आपको शाबाशी मिलेगी या टीचर आपकी प्रशंसा करेगी। लेकिन मान लीजिए आप उस डायरी में वो होमवर्क नहीं लिखते आज, या कोई एक आध मिस आप लिखना पसंद नहीं करते, उससे क्या होगा कि आप हो सकता है कि अगले दिन के लिए जो वो होमवर्क करके आपको जो ले जाना है वो उसको मिस कर जाए।
हो सकता है आपको पाँच मिले हो, आपको तीन ही याद रहे और दो आप मिस कर जाएँ, तो ये क्या होगा, नेगेटिव रीइंफोर्समेंट के तौर पर काम करेगा। आपको उससे अगर आप होमवर्क करके नहीं देंगे तो आपको डांट मिलेगी, फटकार मिलेगी, लेकिन आप उस डायरी में लिख रहे हैं डेली होमवर्क कि आप आज आपको क्या क्या मिल रहा है, उससे क्या होगा आपको वो नेगेटिव रीइंफोर्समेंट अवॉइड करने में मदद मिलेगी, मतलब वो डांट डांट जो है उसको अवॉइड करने में मदद मिलेगी, तो वो क्या होगा, आपको नेगेटिव रीइंफोर्समेंट मिलेगा। इसलिए आपका जो व्यवहार है इस वक्त जो आप डायरी भरना सीख रहे हैं वो एक्चुअली क्या है, नेगेटिव रीइंफोर्समेंट के कारण है। तो use of punishment reduces और suppress the response while negative reinforcement increase the probability of avoidance और एस्केप रिस्पॉन्स। जब भी हम पनिशमेंट यूज़ करते हैं उसमें हमेशा क्या होता है कि जो हमारा व्यवहार है उसको दबाया जाता है। इस क्वेश्चन को, इस लाइन को आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भाई कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, नेट, सेट, आईएएस तक में क्वेश्चन पूछा जाता है, और रिट में भी ये पूछा गया। While negative reinforcer increase the probability of avoidance और एस्केप रिस्पॉन्स, मैंने कहा जैसे दूर रहना या बच निकलने का जो व्यवहार है वो हम नेगेटिव रीइंफोर्सर से सीखते हैं। For instance, drivers and co drivers wear their seat belt to avoid getting injured in case of an accident और to avoid being fined by traffic police. ये उल्लेखनीय है कि दंड का उपयोग अनुक्रिया को कम करता है या दबाता है। जो दंड यानी पनिशमेंट है उसका यूज़ क्या होता है, उससे हमारी जो अनुक्रिया या रिस्पॉन्स है वो दबते हैं, ना कि वो बढ़ते हैं। जबकि ऋणात्मक प्रबलन परिहार या पलायन की अनुक्रिया की संभाव्यता को बढ़ाता है, उसकी संभावना को, जो परिहार या पलायन की जो अनुक्रिया है उसकी संभावना को बढ़ा देता है, यानी अवॉइडेंस और एस्केप रिस्पॉन्स को बढ़ाता है। उदाहरणार्थ दुर्घटना की स्थिति में घायल होने से बचने के लिए अथवा ट्रैफिक पुलिस के द्वारा जुर्माना किए जाने से बचने के लिए चालक और सहचालक सीट बेल्ट पहनते हैं। The course of operant conditioning usually accelerated to an extent as the number, amount, quality of reinforcement increase. अब इस ये एक्चुअली क्या है कि रीइंफोर्समेंट की इंपॉर्टेंस है कि किस स्थिति में हमारा जो ऑपरेंट कंडीशनिंग यानी नैमित्तिक अनुबंधन है वो किस स्थिति में अच्छा रहेगा। देखिए अगर रीइंफोर्समेंट की संख्या मान लीजिए आपको बहुत अच्छा मतलब पिज़्ज़ा में खाने, ओह सॉरी नंबर एक तो जैसे मान लीजिए आपको वैसे आ, कोई काम करने के लिए मान लीजिए पॉजिटिव काम करने के लिए आपको एक चॉकलेट मिलती है, उसकी जगह आपको पांच चॉकलेट मिलने लगे, तो जाहिर सी बात है आपको याद आएगा कि ये ये वाला बिहेवियर करने से हमें पांच चॉकलेट मिलती है, तो आप उसके करने की प्रोबेबिलिटी कि आप उस पर्टिकुलर व्यवहार को करेंगे उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है। यानी कि जैसे मान लीजिए आपके पेरेंट्स आपको सिखाते हैं कि आप अपना होमवर्क पूरा कर लें, हम्म, छोटे बच्चों को जैसे सिखाते हैं आप पेरेंट्स तो अपने छोटे बच्चों को सिखाते हैं, तो एक तो हुआ कि आप उसको एक ही चॉकलेट दें, फिर बोले कि नहीं हम पांच चॉकलेट दूंगे आप, आप होमवर्क पूरा कर लेंगे, तो उससे क्या होगा कि बच्चों को याद आएगा कि उसका होमवर्क कंप्लीट हो जाएगा तो पांच चॉकलेट मिलेगी। तो जहाँ पे जहाँ पे भी स्टिमुलस या उद्दीपक ज़्यादा होते हैं, रीइंफोर्सर सॉरी प्रबलन जहाँ ज़्यादा होते हैं, वहाँ पर व्यवहार के दोबारा होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है कि दूसरे दिन भी बच्चा वो व्यवहार दोहराएगा उसको पता पाँच चॉकलेट मिलेंगी, है ना। अमाउंट अगर उसके अमाउंट बढ़ा दिया जाए, एक या तो मान लीजिए एक तो होती है पाँच रुपये की भी चॉकलेट होती है, एक होती है दस रुपये की, एक बीस रुपये की भी। अगर आप बच्चे को नंबर की जगह दस रुपये वाली चॉकलेट देंगे कि अगर तुम्हारा देखो आ, क्या कहते हैं तुमने टाइम से कंप्लीट कर लिया होमवर्क तो आ, तुम्हें बड़ी चॉकलेट मिलेगी, कम टाइम में मतलब टाइम ज़्यादा लेते हो या नहीं कंप्लीट करते हो तुम्हें चॉकलेट कम छोटी वाली चॉकलेट मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो अमाउंट से भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। And quality of reinforcement, quality को आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपको जैसे आ, कोई ज़्यादा अच्छी चीज़ मिलती है, जैसे एक तो हो गई किसी अच्छी कंपनी की चॉकलेट, जैसे कैडबरी मान लीजिए बहुतों को मिलती है। एक होती है कोई छोटी मोटी चॉकलेट पॉपिंस जिसको बोलते हैं, थोड़ी सस्ती होती है, उसमें और कैडबरी में लोग जनरली कैडबरी के लिए जाएंगे। हालांकि मैं ये इस तरीके को मतलब ज़्यादा ये सिर्फ समझाने के लिए कि ऐसा हो सकता है, हो सकता है लोग पॉपिंस के लिए भी जाएँ, अपनी अपनी पसंद है, लेकिन आ, हम ये मान सकते हैं कि अच्छी चॉकलेट के लिए आदमी ज़्यादा अच्छी कोशिश करेगा या किसी अच्छी महंगी मिठाई के लिए ज़्यादा अच्छी कोशिश करेगा, उसको वो व्यवहार भी याद रहेगा। जो रीइंफोर्समेंट शेड्यूल्स होते हैं, प्रबलन अनुसूचियाँ, प्रबलन सतत या सविराम हो सकते हैं। जो रीइंफोर्समेंट शेड्यूल, ये एक्चुअली क्या है, कंटिन्यूस इंटरमिटेंट, ये टाइम पीरियड पे है। कंटिन्यूस और इंटरमिटेंट, इसमें दो चीज़ें यूज़ की जाती हैं, आपको मैं बता देता हूँ। शेड्यूल्स ऑफ रीइंफोर्समेंट होती हैं, एक तो इसमें नंबर ऑफ अटैम्प्ट्स यानी एक्टिविटी कितनी बार करी प्लस टाइम पीरियड, ये भी यूज़ किया जा सकता है, और इन दोनों कॉम्बिनेशन भी यूज़ किया जा सकता है। मान लीजिए जैसे चूहे को खाना देना है स्किनर बॉक्स में, एक तो ये रहा कि वो हर बार लीवर दबाएगा तो उसको खाना मिलेगा, तो उसको बोलते हैं कंटिन्यूस रीइंफोर्समेंट। वो भाई एक बार दबाएगा तो खाना मिलेगा, दूसरी बार दबाएगा तो मिलेगा। एक हो सकता है उसको डिसकंटिन्यू कर दिया जाए और कर दिया जाए कि तो जब तक चार बार लीवर नहीं दबा देगा तब तक नहीं मिलेगा। तो उसने जैसे ही चार बार दबाया उसको खाना मिला, फिर अगली बार एक बार दबाएगा नहीं मिलेगा, दो बार दबाएगा नहीं मिलेगा, तीसरी बार दबाएगा नहीं मिलेगा, चौथी बार दबाएगा तो उसको मिल जाएगा। कई कई सिचुएशन में क्या होता है, हाँ कई कई सिचुएशन में क्या होता है, टाइम पीरियड इस्तेमाल होता है, है ना। मान लीजिए टाइम कि उसको ये पाँच मिनट के अंदर करना है और चार बार करना है, है ना, तो आ, वो भी वो एक कॉम्प्लेक्स शेड्यूल होता है, उसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स शेड्यूल। और जब ये सिंगुलरली यूज होता है, यानी सिर्फ टाइम ही यूज हो, जैसे मान लीजिए पाँच मिनट में मिलेगा या दस मिनट में मिलेगा, तो उसको बोलते हैं सिंपल शेड्यूल ऑफ रीइंफोर्समेंट। तो ये भी चीज़ें होती हैं, इसको आप समझिएगा। बाकी एक बार दबा, हर बार पे मिलता है तो उसको बोलते हैं सतत है या कंटिन्यूस रीइंफोर्समेंट। और जब चार पांच बार की कोशिश होती है कि जब तक चार पांच बार लीवर को नहीं दबा देगा तब तक उसको खाना नहीं मिलेगा, उसको बोलते हैं इंटरमिटेंट रीइंफोर्समेंट यानी सविराम प्रबलन।
एक चीज़ और जो रीइंफोर्समेंट में देखी गई है कि आ, आ, किस स्थिति में जो रीइंफोर्समेंट होता है उसका इफेक्ट ज़्यादा होता है, यानी जो भी बिहेवियर अंडर पर्टिकुलर रीइंफोर्समेंट, यानी आपको कोई चीज़ मिल रही है, है ना, आप कोई चीज़ कर रहे हैं, अब किस सिचुएशन में ऐसा होगा कि आपने जो व्यवहार सीखा है, जो भी अधिगम सीखा है, है ना, अधिगम क्या है, जो मतलब कोई किसी भी तरह का व्यवहार में परिवर्तन जो आपने आया आपके किसी भी अधिगम के कारण, किस स्थिति में वो सबसे ज़्यादा लंबा टिका रहेगा। जैसे हमने पीछे भी पढ़ा था कि अगर मान लीजिए नंबर ऑफ रीइंफोर्समेंट यानी संख्या, मात्रा या गुणवत्ता या क्वालिटी, रीइंफोर्समेंट या प्रबलन की ये भी तीनों चीज़ें अगर इम्प्रूव होंगी, ज़्यादा होंगी, तो उस व्यवहार के बार बार दोहराने के और उस व्यवहार को भूलने के चांसेस बहुत ही कम रहते हैं। ऐसे कंटिन्यूस या इंटरमीडिएट शेड्यूल में देखा गया कि जो इंटरमीडिएट शेड्यूल होते हैं, यानी जब हर बार लीवर दबाया जाता है और उसको खाना मिलता है, उसके बजाय जब कुछ उसमें गैप भी होता है कि जब तक तीन चार बार नहीं दबा लेगा तब तक उसको खाना नहीं मिलेगा, हुँ? उस सिचुएशन में भी जो व्यवहार सीखा जाता है वो ज़्यादा स्ट्रांग होता है बनिस्पत कंटिन्यूस रीइंफोर्समेंट के। यानी सविराम शेड्यूल जो होते हैं उसमें जो व्यवहार सीखा जाता है वो ज़्यादा स्ट्रांगली सीखा जाता है और उसको भूलने की भूलने के चांसेस बहुत कम होते हैं। ऐसे पार्शियल रीइंफोर्समेंट के चांसेस भी एक्चुअली मिलता है, तो उसमें भी ये देखा गया कि भूलने के चांसेस कम रहते हैं। यानी मान लीजिए क्या होता है कि आपको पर्टिकुलर बिहेवियर करने के लिए कहा गया था कि आपको इसके लिए दो चॉकलेट मिलेंगी, आपने वो पर्टिकुलर बिहेवियर और आपको दी सिर्फ आधी चॉकलेट या एक चॉकलेट, तो आपको पार्शियल रीइंफोर्समेंट मिला, तो आपको याद रहेगा कि ये बिहेवियर किया गया था तब मुझे आधी चॉकलेट मिली थी, तो आपको लेकिन वो बिहेवियर आपको याद रहेगा कि किस बिहेवियर किस सिचुएशन में वो मिलता है। तो partial reinforcement has been found to produce greater resistance to extinction, यानी आंशिक प्रबलन सतत प्रबलन की अपेक्षा में विलोप के प्रति ज़्यादा विरोध पैदा करता है। डिलेड रीइंफोर्समेंट, इसमें एक्चुअली टाइम पीरियड है दो सेकंड का। डिलेड रीइंफोर्समेंट जो होता है कि प्रबलनकारी क्षमता विलंब के साथ साथ कम होती है, किसी भी प्रबलन की प्रबलनकारी क्षमता विलंब के साथ साथ कम होती जाती है। हुँ? जैसे बहुतों को कहा जाता है, आप आपको मैं बता दूँ, जैसे आप आ, स्पोर्ट्स में आपने देखा होगा बच्चों को स्पोर्ट्स ज़्यादा अच्छा लगता है स्टडी के बजाय। उसका एक साथ ज़्यादा बड़ा कारण पता है क्या होता है? उसका कारण ये होता है कि स्पोर्ट्स में जो भी रिजल्ट आता है ना इमीडिएट आता है, मतलब रन बना रहे हो तो इमीडिएट हो रहा है, बॉलिंग कर रहे हो और आप विकेट उखाड़ रहे हो तो इमीडिएट है, तो जो आप जो भी एक्टिविटी कर रहे हो उसका रिजल्ट बहुत इमीडिएट है। लेकिन स्टडी में क्या होता है कि आप स्टडी करेंगे, उसके बाद जब कभी टेस्ट होगा उसके बाद रिजल्ट आएगा। इसलिए क्या होता है कि बच्चों की जो जनरली जो देखा गया जो बच्चों का इंटरेस्ट होता है इसलिए कम रहता है। अगर उनको वो जो चीज़ याद कर रहे हैं उसका इमीडिएटली रिजल्ट मिले, है ना, तो उनको वो जो व्यवहार है याद करने के लिए मतलब पढ़ाई के लिए ज़्यादा उनमें उत्सुकता या मोटिवेशन उनके अंदर आएगा। तो ये देखा गया डिलेड रीइंफोर्समेंट जो होता है वो कम इफेक्टिव होता है रेदर देन जो इमीडिएट रीइंफोर्समेंट होता है। It is found the delay in the delivery of reinforcement leads to poor level of performance. किसी भी प्रबलन की प्रबलनकारी क्षमता विलंब के साथ साथ कम होती जाती है, है ना। और इसमें एक टाइम पीरियड भी है, ये लिख लीजिए, 0.2 से 2 सेकंड के बीच में जो रीइंफोर्समेंट मिलता है, है ना, वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है। अब ये नया इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग होगी, अगर इससे कोई भी सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं, हम उसके जवाब देने की कोशिश करेंगे। आ, अगला हम देख रहे हैं लर्न हेल्पलेसनेस। ये एक्चुअली लर्निंग से इन्वॉल्व है और ये बहुत ही अच्छा एक्सपेरिमेंट है। ये आपकी ज़िंदगी में भी एक्चुअली बहुत काम आता है। लर्न हेल्पलेस सिर्फ समझ, ये एग्ज़ाम के लिए पढ़ने का नहीं, ये आपकी पर्सनल ज़िंदगी में आपकी, आपके दोस्तों, यारों, रिश्तेदार, फैमिली मेम्बर जितने, सबकी ज़िंदगी में बहुत काम आता है, बहुत। इसको इसका आप समझिएगा। सबसे पहले तो हम एक्सपेरिमेंट के बारे में समझ लेते हैं। ये सेलिगमान मायर नाम के दो साइकोलॉजिस्ट थे, इन्होंने किया था, इन्होंने कुत्तों पे एक्सपेरिमेंट किया था, है ना। उसमें दिखा था कि जो हम ये निराशा, इसको थोड़ा सा और लर्न हेल्पलेस को बहुत कॉमन वर्ड में मैं आपको कहूँ तो वो होती है निराशा। जो हम निराशा सीखते हैं ना कि हम ये नहीं कर पाएंगे, हम वो नहीं कर पाएंगे, ये एक्चुअली दो कंडीशनिंग का आ, के कारण होता है। दो कंडीशनिंग मानी अनुबंधन कौन से, मैंने आपको अभी तक दो ही तरह की कंडीशनिंग पढ़ाई है, क्लासिकल कंडीशनिंग और इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग। तो हम जो ये निराशा या अधिगत असहायपन, लर्न हेल्पलेसनेस, ये एक्चुअली हम में आती है इन दोनों के कॉम्बिनेशन से। ये क्वेश्चन भी अच्छा है कि लर्न हेल्पलेसनेस में क्या इंपॉर्टेंट है। अगर मान लीजिए क्वेश्चन आ जाए कि लर्न हेल्पलेस किसके कारण होती है, क्लासिकल कंडीशनिंग के कारण, इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग के कारण, या दोनों के कारण, या दोनों के नहीं, तो इसका सबसे सही एग्जाम क्वेश्चन होगा कि दोनों के कारण। इसमें इन्होंने क्या करा था, इस एक्सपेरिमेंट में आपको बता देता हूँ, आगे बनाए क्या नहीं, चलो। इस एक्सपेरिमेंट में इन्होंने क्या करा था कि इन्होंने एक कुत्ता लिया, डॉग को लिया, एक बॉक्स में रखा और उसमें इलेक्ट्रिक शॉक दिए। अब जैसे इलेक्ट्रिक शॉक लगे कुत्ता इधर उधर भागा, लेकिन उसको क्या है, उसके पास ये मौका नहीं था कि वो उस बॉक्स से निकल जाए किसी भी तरीके से। उसको बार बार इलेक्ट्रिक शॉक मिले। कुछ टाइम बाद क्या हुआ, कुत्ते ने हार मार ली और वो वो उस बॉक्स के अंदर ही बैठा रहा। और उसको कितनी बार भी इलेक्ट्रिक शॉक लगते थे वो वहीं बैठा रहता था। तो उसने क्या करा, एक हेल्पलेसनेस को कोशिश कर ली, मतलब उसको एक तरीके से याद कर लिया, अधिकम उसने अपने बिहेवियर में उसको जो व्यवहार था उसमें परिवर्तन ले आया। कुछ टाइम बाद क्या हुआ कि उस अब डॉग को सेलिगमान और मायर ने एक ऐसे बॉक्स के अंदर रखा जहाँ में इलेक्ट्रिक शॉक तो मिलेंगे, लेकिन बॉक्स उसको क्या करना है, सिर्फ बॉक्स की जो दीवार है, जो साइड की दीवार है, उसको सिर्फ टच करना है अपने सिर से और शॉक बंद हो जाएगा। लेकिन जो डॉग था उसने इनिशियल सिचुएशन में देखा था कि जैसे उसको करंट मिलता है और वो इधर उधर भागता है तो उसका कोई भी उसको रीइंफोर्समेंट नहीं मिल रहा था, नेगेटिव पॉजिटिव किसी तरह का रीइंफोर्समेंट उसको करंट लग ही रहा था, चाहे वो कितनी कोशिश कर ले। तो अब जब उसको नई सिचुएशन में भी लाया गया तो भी उस कुत्ते ने कोई भी कोशिश नहीं करी। हम्म? इसमें classical conditioning plus instrumental conditioning दोनों के कारण ये आया। It is a result of interaction, जो सेकंड पॉइंट है उसको देख लेते हैं। It is a result of interaction between the two forms of conditioning. दो तरह के अनुबंधनों के बीच अंतःक्रिया का परिणाम है ये। Classical conditioning and instrumental conditioning and प्राचीन अनुबंधन तथा क्रिया प्रसूत अनुबंधन। This phenomena has been shown to be operative in humans also. जैसे मैंने आपको बताया ह्यूमन बींग्स में भी होता है। It has been found that continuous failure in set of task shows the occurrence of learned helplessness. यानी क्या होगा कि आप दो चार बार किसी एग्जाम में फेल हो जाएंगे, फिर आप मान लेंगे कि आप ये पास नहीं कर सकते, जबकि ऐसा नहीं है। आप कोशिश करेंगे तो आप एग्ज़ाम पास कर सकते हैं, क्योंकि जब बाकी सब कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं, कोई ऐसे कोई कमी तो है नहीं। ये माना कि चलो पाँच दस परसेंट डिफरेंस होता है, लेकिन वो मेहनत से उस डिफरेंस को आराम से कवर किया जा सकता है। आपको थोड़ा पाँच दस परसेंट ज़्यादा पढ़ना दूसरों से, बस सिंपल। अब लर्निंग प्रोसेस में सबसे इसमें क्या क्या इन्वॉल्व होता है आप ये देख लीजिए। सबसे पहले रीइंफोर्समेंट। रीइंफोर्समेंट मैंने आपको पढ़ाया है, प्रबलन क्या चीज़ होती है। किसी भी व्यवहार के बार बार मतलब उत्पन्न होने की क्षमता को जब बढ़ाया जा सकता है तो उसको बोलते हैं रीइंफोर्समेंट। तो रीइंफोर्समेंट दो तरह के होते हैं, मतलब सिंपल सिंपलेस्ट फॉर्म में मान लेते हैं। रीइंफोर्समेंट क्या होता है, दो तरह के मानते हैं, पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट, नेगेटिव रीइंफोर्समेंट। दोनों दोनों से ही हमेशा व्यवहार जो भी आप सीखते हैं उसके बार बार दोहराने की सिचुएशन बढ़ती है। यानी पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट मिल रहा है तो आपको कोई ऐसी चीज़ मिल रही है जो आप चाह रहे हैं, इसलिए आप वो बिहेवियर करेंगे बार बार, है ना। और नेगेटिव रीइंफोर्समेंट मिल रहा है तो आप कुछ चाह रहे हैं कि ये ये चीज़ आपको ना हो, आपके साथ ना हो, ये परेशानी आपके साथ ना आए, इसलिए आप उस व्यवहार को बार बार दोहराते हैं, तो वो है नेगेटिव रीइंफोर्समेंट। हम्म? इसके अलावा प्राइमरी रीइंफोर्समेंट भी होता है, सेकेंडरी रीइंफोर्समेंट भी होता है। प्राइमरी रीइंफोर्समेंट नेचुरल रीइंफोर्सर होता है, प्राकृतिक तौर पर जो हमें चाहिए होता है, जैसे खाना पीना, पानी। और जो सेकेंडरी रीइंफोर्समेंट होता है वो एक्चुअली क्या है, प्राइमरी रीइंफोर्समेंट के साथ जुड़ने से उनकी इंपॉर्टेंस बढ़ती है। यानी जैसे आपके लिए शाबाशी, आपको अच्छा खाना भी मिलेगा, शाबाशी मिलेगी, कुछ अच्छा काम करेंगे तो, तो आपको शाबाशी जो है वो सेकेंडरी रीइंफोर्समेंट है। फिर एक्सटिंक्शन, जो भी हम बिहेवियर करते हैं, क्लासिकल कंडीशनिंग में भी यही है, इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग में भी है कि अगर मान लीजिए अगर प्राचीन अनुबंधन आपने पढ़ा है तो उसके अंदर ये है कि जब भी घंटी बजती है तो खाना आता है तो, और उसके जो सीक्रेशन लाइवा सीक्रेट होता है। अब मान लीजिए घंटी बज रही है और खाना नहीं आ रहा तो क्या एक्सटिंक्शन हो जाएगा कुछ टाइम बाद, आप उसको भूल जाएंगे, घंटी बजने से आपको कुछ भी नहीं मिल रहा। इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग में भी यही है, अगर लीवर नहीं, लीवर दबा रहा है चूहा बार बार, उसको खाना मिल रहा है तो ठीक है, अगर उसको लीवर दबाने से खाना नहीं मिल रहा तो कुछ टाइम बाद वो भूल जाएगा।
जनरलाइजेशन, डिस्क्रिमिनेशन, ये सिंपल है। जैसा क्या होता है कि आप घंटी, मान लीजिए आप किसी हॉस्टल में रहते हैं, वहाँ पे घंटी बजती है आठ बजे और खाना मिलता है। अब मान लीजिए किसी दिन वो घंटी ख़राब हो गई, उसकी जगह दूसरी घंटी आ गई और वो आठ बजे बज गई, तो आप जनरलाइज कर सकते हैं हाँ कि घंटी का जरूर साउंड अलग तरीके का, लेकिन ये टाइम वही है तो खाना मिलेगा। डिस्क्रिमिनेशन, आप ये डिफरेंस समझ जाते हैं कि एक सिचुएशन में आपको क्या होगा और दूसरी सिचुएशन में क्या नहीं होगा। हम्म, जैसे रेड लाइट है, हम्म, रेड लाइट पर रुकना होता है, तो जहाँ भी आपको रेड लाइट दिखेगी आप रुक रहे हैं तो ये जनरलाइजेशन है, और आप ग्रीन लाइट पे जा रहे हैं और रेड लाइट पर रुक रहे हैं तो ये डिस्क्रिमिनेशन है कि ग्रीन लाइट पे हमें जाना है और रेड लाइट पे रुकना है। स्पॉन्टेनियस रिकवरी, स्पॉन्टेनियस रिकवरी क्या होता है, इसमें ये देखा गया कि मान लीजिए आप आ, इसको ऐसे समझिए कि आपको कोई भी बिहेवियर सीखने में, यानी ये आप सिंपल मान लीजिए लीवर प्रेस करने में, खाना खाने के लिए जो लीवर प्रेस करना है उसको सीखने में शुरुआत में आपको दस अटैम्प्ट लगे, यानी दस बार आप सीखा तो ये आपको पता चला कि याद समझ में आया ये बात कि लीवर दबाने से खाना मिलता है। लेकिन अब फिर उसके बाद वो बंद हो गया, कई महीनों तक तो आपको लीवर दबाने पर कुछ नहीं मिला तो आप भूल भाल गए, फिर अचानक से लीवर दबाने पे ही खाना मिलने लगा। तो इस बार क्या होगा, आप जल्दी सीख जाएंगे। पिछली बार अगर आपने दस अटैम्प्ट अटैम्प्ट लिए थे, इस बार आप पाँच या छः ही अटैम्प्ट लेंगे, यानी चार अटैम्प्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसको बोलते हैं spontaneous recovery. Reinforcement is the operation of administering a reinforcer by the experimenter. Reinforcers are stimuli that increase the rate of probability of the responses that precede. प्रबलन प्रयोगकर्ता द्वारा प्रबलक देने की क्रिया का नाम है। प्रबलक वे उद्दीपक होते हैं जो अपने पहले घटित होने वाली अनुक्रिया की दर या संभावना को बढ़ा देते हैं। जैसे मैंने बताया कि रीइंफोर्समेंट से क्या होता है, आपका जो बिहेवियर है उसके दोबारा होने की संभावना बढ़ जाती है। A positive reinforcer increase the rate of response that precedes its presentation. जो धनात्मक प्रबलन होते हैं उसके मिलने से अनुक्रिया घटित होती है, उसकी दर बढ़ जाती है। यानी आपको जो भी शाबाशी मिल रही है, है ना, शाबाशी मिल रही है, खाना मिल रहा है, ट्रॉफी मिल रही है जीतने पर, तो आपके दोबारा से उतनी मेहनत करने के वापस से उस चीज़ में अच्छा बनने की संभावना बढ़ जाती है। नेगेटिव रीइंफोर्स भी actually increase the rate of responses that precede the removal और टर्मिनेशन। जो क्या होता है, नेगेटिव रीइंफोर्सर क्या होता है, ये भी उस बिहेवियर को बढ़ाता है जिसके होने से आपके जो नेगेटिव कंसिक्वेंस है वो बंद हो जाते हैं। जैसे मैंने आपको होमवर्क डायरी के लिए बताया कि आप भाई जैसे आप सीट बेल्ट लगाते हैं, हाँ जैसे सीट बेल्ट लगा लेते हैं ताकि आपका चालान ना कटे, तो ये भी एक अच्छा एग्जाम्पल है। आप देख लेंगे कि आप सीट बेल्ट इसलिए नहीं लगा रहे कि वो आपको कोई शाबाशी देगा ट्रैफिक मैन वाला, है ना, जो ट्रैफिक पर्सन होता है, सॉरी पुलिस होती है, ट्रैफिक पुलिस, वो कोई आपको शाबाशी नहीं देगी टी बेल्ट लगाने पे, लेकिन अगर आप सीट बेल्ट बिना लगाए मिल गए तो वो आपका चालान काट देगी। तो आप उस चालान से बचने के लिए आप सीट बेल्ट लगा रहे हैं और व्यवहार को सीख रहे हैं, तो वो नेगेटिव रीइंफोर्समेंट है।
है ना। फिर प्राइमरी रीइंफोर्सर मैंने जैसे आपको बताया नेचुरल रीइंफोर्सर होता है, बायोलॉजिकली इंपॉर्टेंट होता है, जैसे खाना। हम्म, एक प्राथमिक प्रबलक जैविक रूप से महत्वपूर्ण होता है, चूँकि ये प्राणी के जीवन का निर्धारक होता है, जैसे एक भूखे प्राणी के लिए भोजन है। Secondary reinforcer is one which has acquired characteristic of the reinforcer because of the organism experience with environment. We frequently use money, praise and grades as reinforcers. They are called secondary reinforcers. एक द्वितीयक प्रबलक वह प्रबलक है जिसने पर्यावरण के साथ प्राणी के अनुभव के कारण प्रबलक की विशेषताएं प्राप्त कर ली होती हैं। हम बहुधा धन, प्रशंसा, श्रेणियों का उपयोग इसी तरह प्रबलक के रूप में करते हैं। इसको जरूर लिख लीजिएगा, ये एक्चुअली इंपॉर्टेंट लाइन कि मनी, प्रेज, ग्रेड्स और सेकेंडरी रीइंफोर्सर्स, यानी धन, प्रशंसा और श्रेणियाँ का जो उपयोग होता है ये सेकेंडरी रीइंफोर्सर के कारण होता है। Spontaneous recovery, spontaneous recovery occurs after learned response extinguish, यानी जब आपको बहुत टाइम तक कुछ भी रीइंफोर्समेंट नहीं मिला और उसके बाद आप अचानक से वो घंटी बजी तो आपको खाना याद आ गया, तो उसको बोलते हैं spontaneous recovery. It has been demonstrated that after lapse of considerable time the learned और C R recovers and occurs to the C S. यह पाया गया कि काफ़ी समय बीत जाने के बाद सीखी हुई अनुबंधित अनुक्रिया का पुनरुद्धार हो जाता है और वह अनुबंधित उद्दीपक के प्रति घटित होती है। The amount of spontaneous recovery depends on the duration of the time lapsed after the extinction of session. The longer the duration of the time lapse, the greater is the recovery of the learned response. इसमें एक्चुअल स्पॉन्टेनियस रिकवरी में टाइम की भी बहुत इंपॉर्टेंस होती है, यानी स्वतः पुनः प्राप्ति की मात्रा विलोप के बाद बीती हुई समयावधि पर निर्भर करती है। मान लीजिए क्या हुआ कि आपको दस, आप तीन चार दिन तक खाना नहीं मिला, हम्म, फिर घंटी बजी नहीं, फिर उसके बाद अचानक से एक घंटी बजी एक दो दिन बाद, तो आपको याद आया ऐसे घंटी बजने से कोई खाना नहीं मिलता। लेकिन मान लीजिए इसको काफ़ी लंबा टाइम भी दिया, फिर अचानक से एक दिन घंटी बजे, मतलब चार पाँच महीने आप भी भूल गए, तो आपको एकदम से याद आया इसके बाद मुझे खाना मिलता था, तो आपको मुँह में लार आ जाएगी, आप उसके लिए तैयार हो जाएंगे। और उसके बाद खाना मिलता तो वेल एंड गुड, आपको व्यवहार याद हो जाएगा, नहीं मिलता तो फिर वो एक्सटिंक्शन की तरफ चलेगा। सो होता है पुनः प्राप्ति की मात्रा विलोप के बाद बीती हुई समयावधि पर निर्भर करती है। यह अवधि जितनी ही अधिक होती है, अधिकम अधिगत अनुक्रिया की पुनः प्राप्ति उतनी ही अधिक होती है। ऐसी पुनः प्राप्ति स्वाभाविक रूप से होती है। अब ये इसमें एक्सपेरिमेंट है, ये अच्छा एक्सपेरिमेंट है। इसमें देखिए बेस लाइन है, ये मतलब अपना नेचुरल बिहेवियर है, ये स्ट्रेंथ ऑफ कंडीशन रिस्पॉन्स है, एक्विजिशन है ना। जैसे कि क्या घंटी बज रही थी उसके बाद भोजन आ रहा था। सबसे पहले क्या करते हैं, खाना और जो बेल है वो एक साथ बजा जाती है, कंडीशन स्टिमुलस अनकंडीशन स्टिमुलस दोनों एक साथ आते हैं, यानी अनुबंधित उद्दीपक और अननुबंधित उद्दीपक दोनों साथ लाए जाते हैं। कंडीशन स्टिमुलस कौन सा होगा आप ये बताइएगा, और अनकंडीशन स्टिमुलस क्या है इसमें ये बताइएगा। ये मैंने बता दिया है, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो दोबारा आपको समझा जा सकता है। <coughs> हम्म, वैसे अनकंडीशन स्टिमुलस मतलब जो भी इसके जो आपने पहले सीखा, यानी जो फूड है वो अनकंडीशन स्टिमुलस है। कंडीशन स्टिमुलस जो है जो आप उसके साथ पेयर करना चाह रहे हैं, यानी यहाँ पर आप घंटी की आवाज़ को पेयर करना चाह रहे हैं।
तो आपने इसको पेयर कर लिया घंटी की आवाज़ से। तो ये आप हिंदी में देख सकते हैं। आधार रेखा, आधार रेखा एक्चुअली क्या है, ये हमारा नेचुरल बिहेवियर है। फिर अनुबंधित, अनुबंधित उद्दीपक है, हम्म, फिर विलोप केवल अनुबंधित उद्दीपक। इसके बाद क्या होता है, पहले आपको खाना, इसको घंटी और फूड को लाया जाता है और आपका जो है बिहेवियर वो याद हो जाता है। फिर उसके बाद आपको कुछ भी आ, मतलब अनकंडीशन फूड नहीं दिया जाता, सिर्फ कंडीशन स्टिमुलस दिया जाता है, तो आप वो बिहेवियर भूलने लगते हैं धीरे धीरे धीरे। फिर उसके बाद यहाँ पर रुक जाता है, फिर काफ़ी टाइम बीत जाता है और उसके बाद जैसे ही आप सीखते हैं, आपके सामने जैसे ही वो आ, क्या कहते हैं बिहेवियर घंटी बजती है तो आपको याद आ जाता है कि घंटी बजने के बाद खाना मिलता है तो आपको लार आ जाएगी, लेकिन ये रिस्पॉन्स होगा वो हल्का होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। ये जो स्पॉन्टेनियस रिकवरी में जो रिस्पॉन्स होता है, पहला रिस्पॉन्स होता है इनिशियल, वो हल्का होता है, उतना नहीं होता। घंटी बजे तो आपको याद आएगा खाना मिलता था तो वो आपके मुंह में लार आ जाएगी, लेकिन उतनी नहीं होगी जितनी कि जब आपको खाना मिल रहा, मिल रहा था उस वक्त जितनी निकलती थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं इसको थोड़ा सा गायब कर देता हूँ, है ना। जब आपको खाना और भोजन दोनों एक साथ मिले तो आपका जो बिहेवियर था यानी लार जो निकल रही थी वो इतनी ज़्यादा निकल रही थी, लेकिन स्पॉन्टेनियस रिकवरी में जो लार निकली वो कम हुई, लार जो, जो सलाइवेशन था वो कम हुआ। तो ये है ऑब्जर्वेशन लर्निंग। इसके साथ इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग कंप्लीट हो गया। अब हम अपने नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। इसको बोलते हैं ऑब्जर्वेशन लर्निंग या प्रेक्षणात्मक अधिगम, यानी जो भी हम देख सुन, देख कर, समझ कर जो सीखते हैं उसको ऑब्जर्वेशन लर्निंग बोला जाता है। इसको पहले इमिटेशन भी कहा जाता था, फिर इसको सोशल लर्निंग कहा गया। इसमें सबसे ज़्यादा बंडूरा नाम के या बंदूरा जो भी है, जिस तरह से प्रोनाउंसिएशन हो, जो साइकोलॉजिस्ट हो उनका एक्सपेरिमेंट बहुत ज़्यादा फेमस एक्सपेरिमेंट है। और इसको सोशल लर्निंग इसलिए क्यों कहा जाता है क्योंकि ज़्यादातर हम व्यवहार जो होते हैं ऑब्जर्वेशन के थ्रू जो भी सीखते हैं वो ज़्यादा सोशल लर्निंग सिचुएशन में सीखते हैं। जैसे कि पार्टी में किस तरह से बिहेव किया जाता है, स्कूल फंक्शन में किस तरह से बिहेव किया जाता है, कोई भी नई सिचुएशन आपके सामने आ जाती है तो आपको क्या करेंगे, आप दूसरों को देखेंगे उसके हिसाब से बिहेव करेंगे। तो इसको imitation, social learning, observation learning तीनों कहा जाता है। In many situation individuals do not know how to behave. बहुत सी सिचुएशन में टीचर इंडिविजुअल्स को पता ही नहीं किस तरीके से बिहेव करना है। They observe others and emulate their behaviour. This form of learning is called modelling. जब आप किसी और को देखकर उसके बिहेवियर को एग्जैक्ट कॉपी करें तो उसको बोलते हैं मॉडलिंग। हमारे सामने ऐसी अनेक सामाजिक स्थिति आती हैं जिनमें ये ज्ञात नहीं रहता कि हमें कैसे व्यवहार करना चाहिए। ऐसी स्थिति में हम दूसरे व्यक्ति के व्यवहार का प्रेक्षण करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, उनके व्यवहार करने लगते हैं। इस प्रकार के अधिगम को मॉडलिंग कहा जाता है। और सबसे अच्छा एक्सपेरिमेंट इसमें एक्चुअली सोशल लर्निंग पे था, बोबो डॉल एक्सपेरिमेंट था।
इसमें एक्चुअली ऑब्जर्वेशन लर्निंग या सोशल लर्निंग के फ़ायदे नुकसान देखे गए थे। इसमें क्या हुआ था, ये मैंने लिखा है कि नहीं, चलो ठीक है। बोबो डॉल एक्सपेरिमेंट में आपको बता देता हूँ इसमें क्या हुआ था कि इसमें क्या छोटे बच्चे लिए गए, हम्म, उनको एक फ़िल्म दिखाई गई, उसमें एक बोबो डॉल थी, उसका नाम बोबो डॉल था। तो एक सिचुएशन में क्या था कि आ, उसको बच्चे हिट कर रहे थे, है ना, उनको पनिशमेंट मिल रही थी। एक सिचुएशन में क्या होता है, बच्चा हिट करता है उसको प्रेज मिलता है। एक सिचुएशन बिल्कुल मॉडरेट थी, वो हिट कर रहा था लेकिन उससे ना उसको पनिशमेंट मिल रही थी ना प्रेज मिल रहा था। इसमें ये देखा गया कि जिस सिचुएशन में बोबो डॉल को हिट करने से बच्चे को प्रेज मतलब उसकी प्रशंसा की जा रही थी, जब उन बच्चों के सामने ऐसी एक डॉल रखी गई तो वो उसको मारने लगे। बने उससे कम नेगे मतलब जो बोबो डॉल को मारने का कम सिचुएशन थी वो वो थी जिसमें बच्चे बच्चों को जब वो मूवी देख रहे थे उसमें क्या होता कि बच्चा बोबो डॉल का हिट कर रहा था तो उसको ना प्रे ना उसकी प्रशंसा हो रही थी ना उसकी पनिशमेंट हो रही थी। तो सेकंड नंबर पे देखा गया कि ये जो बच्चे के साथ जो जिन बच्चों ने ये वाला सीन देखा था उनके सामने जब बोबो डॉल रखी गई तो उन्होंने एक्चुअली बोबो डॉल को मारा, लेकिन उससे कम मारा जो ऐसे बच्चे थे जिनके सामने ऐसी फिल्म दिखाई गई थी जिसमें बोबो डॉल को मारने पर प्रशंसा मिल रही थी। और सबसे कम बोबो डॉल को वो हिट करा उन बच्चों ने जिन्होंने वो फिल्म देखी थी जिसमें बोबो डॉल को मारने से उनकी उनको पनिशमेंट मिल रही थी। तो इसको बोलते हैं ऑब्जर्वेशन लर्निंग। बंडूरा ने अपने एक्सपेरिमेंट में ये कहा था कि इससे जो हम खासतौर से हमारा जो एग्रेसिव बिहेवियर होता है, गुस्से गुस्से से रिलेटेड जो हमारा बिहेवियर होता है और या सामाजिक जितने भी बिहेवियर होते हैं उसमें इस बात का डिपेंड करता है कि एक्चुअली जब सामने वाले किसी और बंदे ने ये बिहेवियर करा तो उसको क्या सज़ा मिली। जिन फैमिलीज़ में आपने देखा हुआ लड़ाई झगड़े ज़्यादा होते हैं वहाँ पर जो बच्चे होते हैं वो ज़्यादा वॉलेंट बनते हैं, उसका कारण ये ऑब्जर्वेशन लर्निंग ही है। ऑब्जर्वेशन लर्निंग में हम कौन कौन से बिहेवियर सीखते हैं आप ये देख लीजिए। Aggressive aggressive, pro social behaviour, courtesy है ना, पोलाइटनेस, डिलीजेंस, इंडोलेंस, इस तरह का बिहेवियर हम सीखते हैं। Then इसके बाद है कॉग्निटिव लर्निंग, संज्ञानात्मक अधिगम। कॉग्निटिव लर्निंग क्या चीज़ है, कॉग्निशन क्या होता है, सबसे पहले आप ये एक्सप्लेन कीजिएगा। कॉग्निटिव लर्निंग एक्चुअली दो तरह की लर्निंग इसमें सबसे ज़्यादा फेमस है, वो है इनसाइट लर्निंग, एक है लेटेंसी लर्निंग। कॉग्निटिव लर्निंग में क्या एक्चुअली क्या जो आ, कोई भी व्यक्ति होता है, चाहे वो बच्चा हो चाहे बड़ा हो, वो व्यक्ति क्या है एक्चुअली वो सीखता है बिना उसको बिहेवियर को रिपीट करे।
मतलब जैसे इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग जो थी, जो स्किनर की थी, उसमें क्या था कि जब वो लीवर को दबा रहा था उसको रीइंफोर्स, तो उस वो लीवर को दबाने से कोई बिहेवियर सीख रहा था। जबकि कॉग्निटिव लर्निंग में क्या ये जरूरी नहीं कि आप वो बिहेवियर दिखाएं, हुँ? ऐसा इसमें ये माना जाता है कि आप वो लर्निंग तब भी कर सकते हैं जब तक चाहे उस आप वो बिहेवियर दिखाएं या ना दिखाएं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपको समझ में आ गया है तो आप उस पर्टिकुलर बिहेवियर को या व्यवहार को ज़रूर प्रकट कर सकते हैं। This form of learning shows up in insight learning and latent learning. Kohler demonstrated a model of learning which could not be really explained by conditioning. अंतर्दृष्ट अधिगम और अव्यक्त अधिगम, इन यानी इनसाइट लर्निंग अंतर्दृष्टि अधिगम और लेटेंट लर्निंग अव्यक्त अधिगम, इसको एक्चुअली कॉग्निटिव लर्निंग के तौर पर पढ़ा जाता है। और इसमें जो कोहलर थे उनका एक्चुअली रोल सबसे बड़ा था। Kohler demonstrated model of learning which could not be readily explained by conditioning. इस प्रकार का अधिगम परिलक्षित होता है। कोहलर ने अधिगम का ऐसा मॉडल प्रदर्शित किया जिसकी व्याख्या अनुबंधन के आधार पर सरलता से नहीं की जा सकती थी। Another type of cognitive learning is known as latent learning. Latent learning एक तरह की प्रक्रिया है। इसमें क्या होता है, एक सबसे पहले कोहलर ने किया था, सॉरी इनसाइट लर्निंग, कोहलर ने लेटेंट नहीं, सॉरी इनसाइट लर्निंग पर एक्सपेरिमेंट किया था। कोहलर का क्या एक्सपेरिमेंट था, इसमें क्या था, इन्होंने एक चिंपांजी के सामने ना दो रॉड रखी थी। इसमें दो तीन एक्सपेरिमेंट थे, जिस चिंपांजी के सामने डब्बे रखे गए थे, चिंपांजी के सामने रॉड रखी गई थी, और जब वो डब्बे रखे गए तो एक्चुअली पिंजरे के अंदर ही क्या था, केले लटकाए गए ऊपर, और वहाँ पर साइड में डब्बे रख दिए गए और चिंपांजी को छोड़ दिया गया। अब क्या था, चिंपांजी ने कई बार उछल कूद करी, इधर उधर चढ़ा कुरा, लेकिन वो उन केलों तक नहीं पहुँच पा रहा था। उसमें होना ये था कि वो जो दो तीन डब्बे थे, उन दोनों तीन डब्बों को एक के ऊपर एक रखेगा और फिर उसके ऊपर चढ़ेगा, तब वो केले को खा सकता है चिंपांजी। अब क्या हुआ, बहुत मतलब शायद एक दो दिन तक इस तरीके से चलता रहा और चिंपांजी कुछ सीख नहीं पाया, उसको वो केले नहीं मिल पा रहे, वो, वो बहुत कोशिश कर रहे, थक हार के एक तरफ बैठ गया। फिर अचानक से क्या हुआ, उसने एक डिब्बों के ऊपर एक के ऊपर एक डिब्बा रखा और वो केले तक पहुंच गया, उसने केले खा लिए। तो ये जो पार्ट था इनसाइट लर्निंग था, इसमें कोई भी ऐसा रीइंफोर्समेंट नहीं था कि पहला डब्बा रखा तो उसको आधा केला मिल गया, एक केला मिल गया, दूसरा डब्बा रखा तो दूसरा केला मिल गया, ऐसा नहीं था। वो उसने पहले बहुत सारी कोशिश करी और उसके बाद उसने अपने एक सिचुएशन समझी कि किस तरीके से उसको केले मिल सकते हैं, यानी लर्निंग विदाउट रीइंफोर्समेंट हुई, यानी समझने से ही लर्निंग हो गई। उसके बाद में उसको रीइंफोर्समेंट मिला, केला मिल गया, लेकिन उस तक उस बिहेवियर को बनाने में, डब्बे रखने के वाले बिहेवियर में उसको कोई रीइंफोर्समेंट नहीं मिल रहा था। ये उसने अपनी समझ से विकसित की, तो इसको बोलते हैं कॉग्निटिव लर्निंग। लेटेंट लर्निंग में क्या होता है, इसमें क्या होता है कि, कि इंसान को सीख लेता है, लेकिन वो उसको तब तक डिमॉन्स्ट्रेट नहीं करता जब तक कि उसको रीइंफोर्समेंट ना मिले। आपने देखा होगा, हम अपनी ज़िंदगी में भी ऐसा कई बार होता है कि कई सारे बिहेवियर हम सीख लेते हैं, हम्म, लेकिन हम उसको डिमॉन्स्ट्रेट नहीं करते। हम उसको डिमॉन्स्ट्रेट तभी करते हैं जब वो हमें आ, उसके बदले में कुछ फ़ायदा होने वाला होता हो। जैसे डांस करना, डांस के कई स्टेप, जिनको डांस थोड़ा अच्छा आता है वो कई स्टेप क्या अपने मन में ही सीख लेते हैं, लेकिन उसको बार बार प्रैक्टिस नहीं करते। वो जब मौका आएगा तब उसको प्रैक्टिस मतलब डांस करके दिखा देंगे। तो इसको बोलते हैं लेटेंट लर्निंग। इस एक्सपेरिमेंट में क्या किया था, ये टॉलमैन का बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट है। इसमें क्या किया था, इसमें एक तरह की मेज बनाई गई थी, यानी एक तरीके की भूल भुलैया टाइप बनाई गई थी। तो एक तरफ से क्या था, चूहे घुसते थे, उस भूल भुलैया से निकल के आखिरी में चूहों को जो खाना मिलता था। अब क्या किया गया कि उसमें एक ग्रुप के चूहे को तो क्या लगातार जैसे जब भी वो भूल भुलैया में घुसते और आखिर में निकलते खाना मिल जाता। दूसरे ग्रुप के चूहे को क्या खाना नहीं मिलता था, वो मतलब उस भूल भुलैया में घूमते रहते थे, बाहर भी निकल जाते थे, वापस अंदर आ जाते थे, लेकिन उनको खाना नहीं मिलता था। फिर क्या हुआ, जो दू-, दूसरा ग्रुप था जिसको खाना नहीं मिला था, फिर अचानक से उसको खाना दिया जाने लगा। उसके बाद जो टॉलमैन था उसने देखा था कि चूहों ने वो जो मेज़ थी, अगर पहला ग्रुप था जिसको हर बार खाना मिलता था, उसने करीबन 10 से 15 बार में वो मेज़ को सीखे खाने तक पहुंचने को, मतलब एक बिना किसी गलती के वो रास्ता बना के सीधे उस खाने तक पहुँच जाते थे। जो, जो दूसरा ग्रुप था जिसको शुरुआत में खाना नहीं दिया गया था, फिर उसके बाद में खाना दिया गया, उसने देखा उन्होंने सिर्फ छः, जब उनको खाना देना शुरू किया उसके बाद उन्होंने 5-6 बारी चांस लिया और उसके बाद वो सीधे खाने तक पहुँच गए। यानी जब वो पहले प्रैक्टिस कर रहे थे, यानी पहले जब उस मेज़ में उनको घुमाया जा रहा था, भले उनको खाना नहीं मिल रहा था, तब भी वो याद कर रहे थे, तो उसको बोलते हैं लेटेंट लर्निंग। इसमें एक्चुअली कॉग्निटिव मैप बनता है। इतना आपको जानने की समझने की जरूरत नहीं है। अगर ज़्यादा ज़्यादा आ जाता है टॉलमैन का लिखता है कॉग्निटिव मैप। फिर अगला कंसेप्ट है, अगला, अगला पार्ट है कंसेप्ट लर्निंग। कि कंसेप्ट को कैसे कैसे हम संप्रत्यय को हम कैसे समझें। कंसेप्ट लर्निंग आप ऐसे समझिए, कोई भी कंसेप्ट होता है उसके कुछ रूल्स होते हैं, उसके कुछ फीचर्स होते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये चेयर है, चेयर का एक कंसेप्ट है कि उसके फीचर्स हैं, चार पहिए होने चाहिए, ऐसे पर्टिकुलर शेप होनी चाहिए और या उस शेप से मिलती जुलती शेप होनी चाहिए, तो वो चेयर है। या स्टूल है, स्टूल गोल होता है, उसके चार पहिए होता है सिंपल, उसमें कुछ भी आप पीछे आ, मतलब पीठ के बल टेकने के लिए कुछ नहीं होता, तो उससे आप समझते हैं स्टूल। अब स्टूल को कुछ भी शेप दे दी जाए, चौकोर शेप दे दी जाए, गोल शेप दे दी जाए या और कोई शेप दे दी जाए, आप समझ जाएंगे वो स्टूल कौन सा है, चेयर कौन सी है। इसको बोलते हैं कंसेप्ट लर्निंग, सिंपल। कंसेप्ट में दो तरह के कंसेप्ट होते हैं, आर्टिफिशियल कंसेप्ट, इसमें लिखा हुआ है ना, हाँ में लिखा है तो है, फी-, ये फीचर्स, फीचर्स की मदद से ही कंसेप्ट सीखा जाता है। जब आप फीचर्स को जोड़ते हैं, चार पहिए, पीछे, आ, टेक, पीछे बैक सपोर्ट है, है ना, और, आ, बैठने के लिए जगह है तो वो चेयर है, और पीछे का बैक सपोर्ट नहीं है, उसे चार पहिए, चार पाए लगे हुए हैं और सिर्फ आप उस एरिया उस पर बैठ सकते हैं, उस लकड़ी के किसी भी उस पर, तो उसको बोलते हैं स्टूल। मेज़ का अगर देखना तो मेज़ थोड़ी बड़ी होती है, उसमें भी चार पाए होते हैं लेकिन वो बहुत बड़ी होती है, है ना। उसकी ऊंचाई लगभग इतनी होनी चाहिए, मतलब कितने ढाई से तीन फीट के आसपास होनी चाहिए, तो वो टेबल हो जाती है। तो ये जो ये ये चीज़ें क्या है, ये फीचर हैं। उसके चार पहिए, चार पाए मतलब चार लेग और एक प्लेटफॉर्म जिसके ऊपर जो चार पहियों के ऊपर, चार पायों के ऊपर रखा हो। तो इन फीचर्स को देखकर आप पहचान जाते हैं कि कंसेप्ट है। या और भी आसान है, एक स्क्वायर यानी चतुर चतुर्भुज क्या होता है, त्रिकोण क्या होता है, है ना। तो जिसमें तीन कोण होते हैं सात सात डिग्री के या किसी भी डिग्री के तीन कोण होंगे तो त्रिकोण होगा या ट्रायंगल होगा या स्क्वायर होगा। तो ये सब क्या है, कंसेप्ट है। इसके लिए हमेशा रूल्स समझे जाते हैं, रूल्स होते हैं, उसकी मदद से फीचर्स को जोड़ा जाता है, वो कंसेप्ट बनता है। अब चार पाए टेबल में भी है, चार पाए स्टूल में भी है, चार पाए चेयर में भी है, लेकिन आप फिर भी समझ जाएंगे कौन से रूल को आ, मतलब किस रूल से ये जुड़ा हुआ है, ताकि आप ये डिसाइड कर सकें कि ये स्टूल है, चेयर है या टेबल है, है ना। और कंसेप्ट दो तरह के माना गया, एक आर्टिफिशियल कंसेप्ट जिनको इंसान बनाता है, एक नेचुरल कंसेप्ट जो हमने प्रकृति में देखे हैं, सब्जियाँ, है ना, आप पहचान सकते हैं आलू की सब्जी, गोभी की सब्जी, किस तरह की सब्जी, जबकि वो अलग अलग है, फिर भी आप उसको सब्जी कैटेगरी में समझ जाएंगे। लेकिन इस इसमें क्या होता है कि जो रूल्स होते हैं वो स्ट्रिक्ट नहीं होते। आलू का क्या अपना एक शेप है, गोभी का अपना एक शेप है, है ना, बैंगन का अपना एक शेप है। ये बिल्कुल ये नेचुरल कंसेप्ट का एग्जाम्पल है, लेकिन हम फिर भी उनको एक ही कैटेगरी में रखते हैं, सब्जी की कैटेगरी में, वेजिटेबल्स। आर्टिफिशियल कंटेंट जो कंसेप्ट होता है वो जनरली वेल डिफाइंड होता है, क्लियर कट होता है कि एरोप्लेन क्या होता है, हेलीकॉप्टर क्या होता है, क्लियर कट है बिल्कुल। एरोप्लेन में क्या होगा, मतलब दोनों तरफ उसके आ, आ, जो एरोप्लेन होता है वो एक्चुअली लंबा होता है, उसके दोनों तरफ एक हवा को आ, हवा को काटने के लिए एक तरीके से विंग लगे होते हैं, है ना। जो हेलीकॉप्टर होगा वो एक्चुअली उस पर रोटर लगा होगा, वो घूमेगा, उसमें एक पीछे की तरफ भी व्हील होता है तो उसका बैलेंस बना रहे। जो साइंस पढ़ते हैं वो इसको समझ जाएंगे, लेकिन फिर भी आप भी समझिए कि हेलीकॉप्टर का क्या अलग कंसेप्ट है और एरोप्लेन का अलग कंसेप्ट है। फिर कंसेप्ट में भी क्या होता है, उन कंसेप्ट को मिक्स किया जा सकता है। अब जैसे वेजिटेबल्स में भी दो मतलब इंटरमिक्सिंग भी हो जाती है, सेपरेशन भी हो जाता है। अब जैसे फ्लाइंग ऑब्जेक्ट हो तो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट में जो हेलीकॉप्टर और एरोप्लेन दोनों एक ही कंसेप्ट में इंक्लूड हो गए, तो आपने वो जैसे उसके फीचर चेंज करे फ्लाइंग ऑब्जेक्ट के, तो वो जो पहले जो अलग अलग कंसेप्ट थे एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर वो एक जैसे हो गए। वेजिटेबल्स में भी में भी कई तरह की वेजिटेबल्स होती है जो ज़मीन के नीचे उगती हैं, ज़मीन के ऊपर उगती हैं, इस तरीके का भी आप डेफिनेशन बना सकते हैं और हम बनाते ही हैं। तो ये होते हैं कंसेप्ट।
And thank you. और ये आज के लिए मेरे हिसाब से बहुत है। अगर आपको कुछ अच्छा लगे तो बताइएगा, और अगर आपको इसमें कोई क्वेरी हो किसी तरीके की तो आप ज़रूर सवाल पूछिएगा, और अगर आपको पसंद आए तो आप इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.